Hello everyone, my name is Milap Gupta and you are watching me on my YouTube channel English Dose. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक बहुत ही ज़बरदस्त स्ट्रक्चर जिसको हम इंग्लिश में जब कन्वर्ट करते हैं तो अक्सर हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसको लगाए कहाँ पर। Advanced english grammar का जिसका हिंदी का मीनिंग, एक ऐसा स्ट्रक्चर हम आज करेंगे जिसका हिंदी का मीनिंग होता है ऊपर से, या फिर हम लगाते हैं और तो और। जब हम हिंदी के वाक्य में इन दोनों को यूज़ करते हैं तो वहाँ पर उस स्ट्रक्चर का यूज़ करते हैं जिसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वैसे तो ये स्ट्रक्चर बहुत ही सिंपल तरीके से यूज़ होता है, ग्रामेटिकली इसका कोई ज़्यादा बड़ा रूल नहीं है, बहुत लंबी चौड़ी कहानी नहीं है, लेकिन फिर भी जब हम इसको हिंदी में समझते हैं, ऐसे सेंटेंसेस को देखते हैं जहाँ पर इस स्ट्रक्चर का यूज़ होता है, तो हम अक्सर सोच में पड़ जाते हैं कि यहाँ पर हम इंग्लिश लगाएं क्या। तो चलिए शुरू करते हैं सेंटेंस नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है जिसका आंसर मैं यहाँ दूंगा, सेकंड क्वेश्चन का आंसर यहाँ और थर्ड का यहाँ पर, राइट। अब देखिए, बाहर बहुत गर्मी है, बाहर बहुत गर्मी है, ऊपर से बत्ती भी नहीं है, तो इसको इंग्लिश में कैसे बनाएंगे? अक्सर इनिशियल स्टेज पे स्टूडेंट्स ना ऐसे सेंटेंसेस को देखकर डर जाते हैं। भयभीत होने की कोई जरूरत नहीं है, डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। अब आ चुका है मिलाप गुप्ता, आपको पूरा प्रॉपर तरीके से मैं इसको आज आपके दिमाग में घुसा दूंगा, ध्यान से देखिएगा। पहले इंग्लिश बनाएंगे हम इस पार्ट की, उसके बाद हम अपने स्ट्रक्चर को लगाएंगे, उसके बाद हम लगाएंगे इस पार्ट को, राइट। सिंपल सा, बाहर बहुत गर्मी है, इसकी इंग्लिश क्या बनाएंगे? आपको पता है जब भी हम गर्मी, सर्दी या मौसम की बात करें तो सेंटेंस की शुरुआत हम इट से करते हैं। तो बाहर बहुत गर्मी है, इंग्लिश बनेगी it is, it is very hot. कहां पर? बाहर। It is very hot outside, it is very hot outside. उसके बाद हम यहां पर स्ट्रक्चर यूज करेंगे, जो स्ट्रक्चर आज हम इस advanced english grammar की क्लास में सीखने वाले हैं। ऊपर से, ऊपर से की इंग्लिश क्या होती है? Moreover. क्या लिखेंगे हम? Moreover, Moreover, यानी कि हमारा स्ट्रक्चर क्या है? M O R E more and O V E R moreover, right. इसको हम यूज करते हैं Moreover को, जो कि ऊपर से और और तो और के लिए यूज होता है। तो इंग्लिश बनेगी it is very hot outside, moreover बत्ती भी नहीं है, बत्ती भी नहीं है कि इंग्लिश क्या बनेगी? Moreover there is, there is no electricity, there is no electricity even, या फिर आप यूज कर सकते हैं there is no electricity as well, right. इस तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं। तो it is very hot outside, moreover there is no electricity even, या there is no electricity as well, right. अब हम बात करते हैं दूसरे सेंटेंस की। यह कपड़ा बहुत महंगा है, ऊपर से मुझे पसंद नहीं है। तो यह कपड़ा एक तो बहुत महंगा है, ऊपर से मुझे पसंद भी नहीं है, तो इसको इंग्लिश में कैसे बनाएंगे? यह कपड़ा बहुत महंगा है, पहले इसकी इंग्लिश बनाएंगे तो हम बोलेंगे this cloth. देखिए दोस्तों, जब कपड़ा सिला हुआ ना हो तो हम उसको क्लोथ पढ़ते हैं और जब कपड़ा सिला हुआ हो तो हम उसे क्लोथ्स पढ़ते हैं, राइट। तो यह कपड़ा बहुत महंगा है, this cloth is very costly या फिर एक्सपेंसिव यूज कर सकते हैं। This cloth is very costly. ऊपर से के लिए क्या लगाएंगे हम, Moreover, हम यूज करेंगे मोर ओवर। और मुझे पसंद नहीं है, I don't like it, I don't like it, मुझे पसंद नहीं है। तो सेंटेंस हमारा बिल्कुल क्लियर है, this cloth is very expensive या very costly, moreover I don't like it, right. ये भी हो गया। और यहां पर हम इट की जगह पे दिस को भी यूज कर सकते हैं। अब यहां पर तीसरे सेंटेंस को देखते हैं। एक तो उसने गलती की और तो और उसे सजा भी नहीं मिली। एक तो उसने गलती की, उसके ऊपर उसको सजा भी नहीं मिली। तो इसको english में कैसे बनाएंगे, देखिए, एक तो उसने गलती कही, तो एक तो की english क्या होगी, यहाँ पे हम लिखेंगे यहाँ पर फर्स्ट, आप यहाँ पे फर्स्ट बोल सकते हैं। फर्स्ट उसने गलती की, यानी कि he made a, he made a mistake, he made a mistake, उसने गलती की, राइट। एक तो उसने गलती करी, first he made a mistake, और तो और सेम वही Moreover यूज करेंगे, Moreover उसे सजा भी नहीं मिली, यानी कि he did not get punishment, he did not get punishment as well, ऊपर से उसे सजा भी नहीं मिली। कैसे बना है देखिए जरा। एक तो english फर्स्ट लगा दी, उसने गलती की, ही मेड अ मिस्टेक, उसके लिए Moreover यूज करा हमने, और तो और के लिए यहां पर लगाया, उसे सजा भी नहीं मिली, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस का पहचान होता है कि वर्ब के लास्ट में साउंड आता है आ ई ए का, तो मिली तो पास्ट इंडेफिनिट है और पास्ट इंडेफिनिट का नेगेटिव है, तो हमने क्या लगाया, he did not, he did not get punishment, उसे सजा भी नहीं मिली, और भी के लिए हमने लगाया एज वेल। तो हम सेंटेंस जो बनाया प्रॉपर हमने, first he made a mistake, moreover he didn't get punishment as well. तो इस तरह से हम इन सेंटेंस को बना सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये Moreover स्ट्रक्चर, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे एक लाइक तो जरूर दीजिएगा और साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा अगर ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको आगे भी देखते रहना है। और बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस कीजिएगा so that you will get all the notifications on your mobile phone time to time. Thank you very much and have a good day.